नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रानी बैरागी। चलिए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। यूपी में छठे और सातवें चरण में धार्मिक नगरियों में वोटिंग होनी है। अयोध्या, मथुरा, प्रयागराज में चुनाव हो चुके हैं। अब काशी, गोरखपुर और मिर्जापुर की बारी है। वाराणसी में लोग काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बनने के बाद BJP का सपोर्ट कर रहे हैं, तो गोरखपुर का चुनाव इंटरेस्टिंग हो गया है। यहाँ शहरी क्षेत्र में BJP की पकड़ मजबूत है, तो गांव में साइकिल का बटन दबाने की बातें हो रही हैं। यूपी की politics पर धर्म कितना असर डालता है, यह जानने के लिए हम पांच शहरों में पहुंचे। कई मंदिर, मठों, धर्मशालाओं में घूम घूम कर पुजारियों से बात की। हमने यहाँ के लोगों की समस्याएं और यहाँ उनके चुनावी मुद्दे जाने हैं। आइए एक एक करके इन शहरों की यात्रा पर चलते हैं। वाराणसी में सुबह के पाँच बजे थे। मठों, मंदिरों से घाटों और वैदिक मंत्रोच्चार की आवाज़ें आ रही हैं। दशाश्वमेध घाट पर गंगा में डुबकी लगाने वाले लोगों की संख्या बढ़ रही है। कुछ पंडे लोगों के माथे पर बिना पूछे चंदन लगाकर दस रुपए मांग रहे हैं। दुकानों पर फ्री लॉकर, होटल बुकिंग के पोस्टरों के साथ सपा, भाजपा और कांग्रेस के चुनावी पर्चे भी चिपके दिखे। यहाँ हम पुराने वाराणसी की लगभग पैंतीस से ज़्यादा गलियों में चार घंटे तक घूमते रहे। कुल मिलाकर यहाँ BJP और सपा की सीधी टक्कर है। इसमें भाजपा सपा से बीस है। वाराणसी के काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के बाहर प्रसाद की दुकान पर हमें वीरेंद्र सिंह मिल गए। उन्होंने बताया 2014 से पीएम मोदी ने वाराणसी के लिए बहुत कुछ किया है। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के बनने के बाद यहाँ के लोगों को रोजगार मिल रहा है। दुनिया भर में वाराणसी का नाम रोशन हुआ है। BJP वाराणसी की सभी विधानसभा सीटों पर प्रचंड बहुमत से जीतेगी। प्रदेश का आंकड़ा 350 पार होगा। आज के अंक में इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।